नमस्कार किसान साथियों साथियों आज अपन बात करेंगे इसबगोल की खेती के बारे में। साथ ही किसान साथियों जानेंगे कि इसबगोल का औषधीय महत्व क्या है। किसान साथियों, सामान्य तौर पर माना जाता है कि इंसान की ज़्यादातर बीमारियों का घर उसका पेट होता है और पेट की मुख्य समस्याओं में से एक है कब्ज। और साथियों, इसबगोल कब्ज की कारगर औषधि है तथा प्राकृतिक होने से लंबे समय तक लेने पर भी इसका कोई बुरा साइड इफेक्ट नहीं पड़ता है। साथियों, इसबगोल के बीज पर पाए जाने वाला छिलका ही इसका औषधीय उत्पाद है, जिसे इसबगोल की भूसी के नाम से जाना जाता है। साथियों, इस भूसी का उपयोग पेट की सफाई, कब्ज, दस्त, आंव, पेचिश, अल्सर, बवासीर जैसी बीमारियों के उपचार हेतु किया जाता है। अब किसान साथियों बात कर लेते हैं इसबगोल की खेती के बारे में। साथियों, इसबगोल का पौधा शाखा रहित तीस से पैंतीस सेंटीमीटर ऊंचाई वाला पत्ती सक्रिय जिन पर सफ़ेद रंग के रोए होते हैं। इसकी बाली की लंबाई चार से छः सेंटीमीटर होती है, जिस पर पुष्प एवं बाद में बीज उत्पन्न होते हैं। जैसे कि साथियों आप देख सकते हो, इसके पौधों की हाइट लगभग 30 से 35 सेंटीमीटर के आसपास ही है। अब किसान साथियों बात कर लेते हैं इसबगोल की खेती के लिए आवश्यक एवं उन्नत किस्मों के बारे में। साथियों सबसे पहले बात करते हैं गुजरात इसबगोल दो के बारे में। तो साथियों ये किस्म लगभग 120 से 125 दिन में पककर तैयार होती हैं और इसकी पैदावार की बात करें तो पाँच से छः क्विंटल प्रति एकड़ ये पैदावार देने की क्षमता रखती हैं। और साथियों गुजरात इसबगोल टू में भूसी की मात्रा 28 से 30 प्रतिशत के आसपास पाई जाती हैं। ये किस्म गुजरात, राजस्थान, मध्य प्रदेश के लिए उपयुक्त हैं। साथियों दूसरी उन्नत किस्म है राजस्थान इसबगोल 89 अर्थात साथियों आर आई एटी नाइन यह राजस्थान के शुष्क व अर्ध शुष्क क्षेत्रों के लिए उपयुक्त वैरायटी है। यह किस्म लगभग 110 से 115 दिन के आसपास में पककर तैयार होती हैं। वहीं साथियों अगर हम इसकी पैदावार क्षमता की बात करें तो पाँच से साढ़े छः क्विंटल प्रति एकड़ आर आई एटी नाइन पैदावार देती हैं। साथियों यह वैरायटी रोगों और कीटों के प्रति अवरोधी गुण प्रकट करती हैं। इसमें भूसे की मात्रा 26 से 30 परसेंट के आसपास पाई जाती हैं। साथियों तीसरी वैरायटी है राजस्थान इसबगोल वन। तो साथियों इसबगोल की यह किस्म राजस्थान गुजरात के शुष्क क्षेत्रों के लिए उपयुक्त मानी गई है। यह किस्म लगभग 115 से 125 दिन के आसपास में पककर तैयार हो जाती हैं। वहीं साथियों आर आई वन की अगर हम उपज की बात करें तो यह वैरायटी लगभग छः से आठ क्विंटल प्रति एकड़ पैदावार देने की क्षमता रखती हैं। अब साथियों चौथी वैरायटी की बात बात करें तो जवाहर इसबगोल चार आती हैं। यह किस्म मध्य प्रदेश, राजस्थान, गुजरात, यूपी के लिए उपयुक्त हैं। यह किस्म लगभग 125 दिनों में पककर तैयार हो जाती हैं। वहीं साथियों अगर हम जवाहर इसबगोल चार की पैदावार क्षमता की बात करें तो यह वैरायटी लगभग साढ़े पाँच से साढ़े सात क्विंटल प्रति एकड़ तक पैदावार देने की क्षमता रखती हैं। किसान साथियों पांचवी वैरायटी हैं हरियाणा इसबगोल पाँच। साथियों यह किस्म 120 से 125 दिन में पकती हैं। प्लांट हाइट की बात करें तो लगभग पैंतीस से पैंतालीस सेंटीमीटर के आसपास इसके पौधों की हाइट देख सकते हैं। वहीं साथियों, हरियाणा इसबगोल पाँच की पैदावार क्षमता की बात करें तो यह वैरायटी लगभग छः से सात क्विंटल प्रति एकड़ पैदावार देने की क्षमता रखती हैं। अब किसान साथियों, बात करते हैं इसबगोल के लिए आवश्यक बीज दर की। तो साथियों, आप चार से पाँच किलो बीज प्रति हेक्टेयर काम में ले सकते हैं। साथियों, इसकी बुआई आप दो विधियों से कर सकते हैं, लाइन से लाइन की दूरी से, अर्थात आप इसबगोल की बुआई लाइनों में और छिड़काव विधि से कर सकते हैं। अगर आप लाइनों में बुआई करें तो 30 सेंटीमीटर के लाइन से लाइन की दूरी, साथ ही पौधे से पौधे की दूरी 4 से 5 सेंटीमीटर रखें। साथियों, बुआई से पूर्व आप बीजों को दो ग्राम डाइथेन एम पैंतालीस या फिर एक ग्राम बायोस्टिन या फिर मेटालेक्सिल से बीज उपचार जरूर करें। क्योंकि साथियों, बीज बहुत छोटे होते हैं, अतः इसमें बराबर मात्रा में रेत मिलाकर कतार में या छिड़काव विधि से इसकी बुआई करें। साथियों, बुआई करते समय सावधानी अवश्य रखें कि बीज दो सेंटीमीटर से ज़्यादा गहरा ना बोएँ, अन्यथा आपके बीजों को अंकुरण में बाधा उत्पन्न हो सकती है। साथियों, प्रति हेक्टेयर आपको छः से सात लाख पौधे रखने होते हैं। अब किसान साथियों, बात कर लेते हैं इसबगोल की खेती के लिए आवश्यक खाद और उर्वरकों की। तो साथियों, जब भी आप बुआई करें तो चार से पाँच टन प्रति हेक्टेयर वर्मी कंपोस्ट खाद का उपयोग अवश्य करें। साथ ही किसान साथियों, आप 25 किलोग्राम नाइट्रोजन, 40 किलोग्राम फास्फोरस और 20 किलो पोटाश के साथ साथ आप लगभग 10 से 15 किलोग्राम जिंक सल्फेट का भी उपयोग कर सकते हैं। साथियों, अब बात कर लेते हैं इसबगोल के लिए सिंचाई की। तो साथियों, बोने के तुरंत बाद आप सिंचाई कर देवें। भारी मिट्टी में अच्छे अंकुरण के लिए आप पाँच से छः दिन बाद हल्की सिंचाई जरूर करें। अंकुरण के उपरांत साथियों, आप तीस दिन बाद कल्ले निकलने की अवस्था पर सिंचाई अवश्य करें। इसके बाद दूसरी सिंचाई आप बाली निकलने की अवस्था में करें। साथियों, साठ दिन बाद जब बाली निकलती है उस समय आपको सिंचाई करना बहुत ही ज़रूरी है। इसके उपरांत साथियों, आपको सिंचाई नहीं करनी है, अन्यथा आपकी फसल में बीमारियों का प्रकोप बढ़ सकता है। इस प्रकार साथियों, जब आपकी इसबगोल की फसल 125 के दिन के आसपास हो जाए और कटाई योग्य हो जाए तो आप इसकी कटाई कर लेवे हैं और सूखा करके इसकी मड़ाई कर लेवें। इस प्रकार साथियों, आप इसबगोल की खेती कर अच्छा मुनाफा कमा सकते हैं। साथियों, इसके मंडी भाव की बात करें तो साथियों, इसबगोल का मंडी भाव लगभग पंद्रह हज़ार प्रति क्विंटल के आसपास इसका मिल जाता है। साथियों, अगर आपको इसबगोल की खेती के बारे में जानकारी अच्छी लगी तो आप हमारे Krishi Kheti यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें और लाइक करें, शेयर करें। जय हिंद, जय भारत, जय किसान।